हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप flipkart ऐप के अंदर जो आपके ऑर्डर out for delivery हो चुकी है उसे कैसे कैंसिल कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको नीचे यहाँ पे अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जिस भी ऑर्डर को कैंसिल करना है आपको सिंपली यहाँ पे उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का यहाँ पे मेनू आएगा। अब आपको यहाँ पे नीचे कुछ इस तरीके से यहाँ पे डिलीवरी बॉय का यहाँ पे फ़ोन नंबर दिखाई देगा। अब आपको सिंपली यहाँ पे इसके ऊपर कॉल कर देना है। इसके ऊपर कॉल करने के बाद आपको उन्हें बता देना है कि मुझे इस ऑर्डर को कैंसिल कर देना है। अगर आपका यहाँ पे कॉल नहीं लगता तो जब भी यहाँ पे डिलीवरी बॉय का आपको सामने से कॉल आएगा तो उन्हें आपको बता देना है कि मुझे इस ऑर्डर को कैंसिल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे उन्हें बता देंगे मुझे इस ऑर्डर को कैंसिल करना है, आपको यहाँ पे एक कैंसिलेशन कोड आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे उस कैंसिलेशन कोड को यहाँ पे उस डिलीवरी बॉय को यहाँ पे बता देना है, जिससे आपकी यहाँ पे ऑर्डर कैंसिल हो जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे कैंसिलेशन कोड आता है। कैंसिलेशन कोड आने के बाद पाँच से दस मिनट बाद आपकी ऑर्डर यहाँ पे कैंसिल हो जाती है और कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैसेज आ जाता है। और आपके flipkart ऐप के अंदर कुछ समय बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपकी ऑर्डर कैंसिल हो चुकी है, ये यहाँ पे अपडेट हो जाता है। अगर आपको इस वीडियो से मदद होती है तो प्लीज़ दोस्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।